रातभर से गायब विवाहिता की सुबह पेड़ पर लटकी मिली लाश, पुत्र नहीं होने से परेशान रहती थी महिला। shivpuri जिले के देहात थाना क्षेत्र में शुक्रवार की सुबह एक महिला का शव पेड़ से लटका हुआ मिलने की सूचना से सनसनी फैल गई। महिला की शिनाख्त देव की पत्नी वीरेंद्र कुशवाहा निवासी रायश्री गांव के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि महिला गुरुवार की शाम सात से आठ बजे से घर से गायब थी, जिसे परिजनों द्वारा रात भर काफी खोजा गया, लेकिन महिला का कोई सुराग नहीं मिला। शुक्रवार की सुबह गांव से निकले नाले के पास महिला का शव पेड़ से लटका हुआ मिला। परिजनों द्वारा इसकी सूचना देहात थाना पुलिस को दे दी गई है, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजकर जांच शुरू कर दी है। मृतका के पति ने बताया कि उसकी तीन पुत्रियां हैं। पुत्र नहीं होने से पत्नी मानसिक रूप से परेशान रहती थी। संभावना है कि इसी वजह से महिला ने फांसी लगाकर जान दे दी हो। फिलहाल पुलिस ने मर्ग कायम कर सुसाइड के कारणों का पता लगाने के लिए जांच शुरू कर दी है।
क्या नाम है आपका?
वीरेंद्र कुशवाहा रायश्री गाँव
अच्छा कौन सी जगह के रहने वाले आप? अरे जो ख़त्म हो गई उनका क्या नाम है?
देवकी ये नहीं कह सकते साहब हम।
कैसे ख़त्म हो गई वो? तो आपको क्या कहाँ मिली थी वो?
वो नल्ले के पास में पेड़ से लटकी गई।
फिर से लटकी हुई मिली।
हाँ लड़की ने देखी अपनी बड़ी वाली ने।
अच्छा तो फिर आपने किसको सूचना पुलिस को सूचना दी फिर?
पुलिस को सूचना दी है।
आप कौन सी जगह आप कहाँ हो?
अब हम रायश्री गांव में रहते हैं ना साहब।
अच्छा अच्छा तो पीएम करा रहे हो यहाँ?
हाँ।
तो क्या कारण हो सकता है क्यों आत्महत्या कर ली उनने?
हमें साहब तीन लड़की हैं लड़का की वजह हो सकती है।
अच्छा लड़के की वजह हो सकती है।
हाँ।
तो लड़की की वजह से मतलब इसी चक्कर में वो वैसे रहती थी क्या?
हाँ।
दिमाग से थोड़ी वैसे रहती थी।
ऐसी बातचीत हुई थी कि लड़का
नहीं।
कोई ऐसी बातचीत नहीं।
नहीं है अपने यहाँ इसलिए दुखी रहती थी क्या?
नहीं हमसे कोई कोई बात बताई ही नहीं।
अच्छा
हाँ। मैं तो जो कहता हूँ अपन तीन लड़का है यही है बहुत।
अच्छा।
मैंने आज तक कभी क्रोध नहीं क्रोध घर में ही नहीं करो।